जिन महिलाओं की पहली प्रेगनेंसी चल रही होती है उनके मन में बहुत सार्ए डाउट और बहुत सारे ऐसे सवाल होते हैं जैसे कि किसी केरे पेट जू है ज्यादा नहीं दिखता है प्रेगनेंसी के स्टार्टिंग समय में उसे बहुत ज़ादा वॉमिटिंग भी है है क्या इस तरीके का आपके साथ हो रहा है प्रैगनेंसी में क्या वह एकने सित है इसके उपर बहुत घर बैठे कैसे जान सकती है कि आपके बच्चे का जो विकास है वो अच्छे तरीके से हो रहा है या उसकी ग्रोथ जो है वो पूरी तरीके से रुक चुकी है इन सारे पॉइंट के उपर चर्चा करेंगे कोई भी प्रैग्नेंट लेडी कोई भी मन्त चल रहा है उसका अगर उसने ये वीडियो देख लिया तो आज के आज आज आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे और आज आप जान लेंगे कि आपका बच्चा स्वस्त है या फिर उसे कौन-कौन से प्राबलम की चांसे बढ़ रही है जिससे समय रहते आप डॉक्टर से मिलेंगे और आपकी प्रेगनेंसी बिल्कुल हेल्दी प्रेगनेंसी हो जाएगी तो पूरे कम्प्लीट लक्षन को भी इसमें जानेंगे तो सो गाइस वीडियो को स्टार्टिंग से लास्ट तक वाच किजिए गा स्किप मत किजिए बहुत सारे पॉइंट जो होते हैं वह बीच वाले गयब हो सारी महिलाएं होती हैं प्रेगनेंसी करिण सीब होने के बाद पतली हो जाती है वेट लॉस लगतार होने लगता है खाना ड्यजस्तनी होता हैasis कि समस्या होती है जो Eckitt बाहर आ जाता है वह मिटिंग के थुरू अगरिंस सब आपके साथ हो रहा है तो ये एक healthy pregnancy का sign है, बिल्कुल घबडानी की ज़रूरत नहीं है, बहुत सारे महिलाओं के साथ ये सेम लक्षन होते हैं, ये चीजे हार्मोनल changes के कारण होती है, लेकिन एक चीज बता दू, अगर एक से तीन महीने के बीच आपको bleeding हो जाती है, spotting होती है, चाहे bleeding बहुत ही कम क bleeding ये सब हो रहा है, तो बिल्कुल नॉर्मल है, अब हम एक बार बात करेंगे, तीन से छे महीने के बीच इस दौरान पेट निकलना स्टार्ट हो जाता है, बचे का growth होने लगता है, growth बढ़ने लगता है, इस case में क्या होता है, किसी महीला का पेट दिखता है, किसी का पेट नहीं दिखता है, अगर कोई pregnant lady छे महीने की भी pregnancy चल रही है, पांच महीने की चल रही है, कोई देखकर नहीं बता पारा है, कि आपकी pregnancy चल रही है, तो सबसे ज़्यादा उस टाइम मन में ये डाउट होता है, जो first time mom बनती है, कि कहीं ऐसा तो नहीं, कि मेरा बच्चा healthy नही प्रयुक्ता इस तरह की मन में धारनाय होतीयां, लेकिन ये सब कुछ भी नहीं, जिना पेट कम निकलता है चे महीन सक उनका वी बच्चा स्वस्थ हो सकता है, और जिनका पेट बढ़ा है उनका भी बच्चा बहुत करता है नवर मलन में बच्चे होते हैं के बीच तो जिन महिलाओं का पेट नहीं दिखता है उनका भी साथवे और आठवे महिने में आसानी से पेट दिखने लगता है क्योंकि इस टाइम बच्चे का जो वजन होता है डेर से दो केजी तक पहुच जाता है इसलिए पेट अपियर होना बहुत नौर्मल सी बात है जर में कहा जाए तो अलग-अलग वेट होना दिखना यह बिल्कुल नौर्मल है आपको घबडानी की जरुवत नहीं है अब यहां जाने से पहले एक चीज़ कहना चाहूंगी कि प्रेगनेंसी पूरी हेल्दी चल रही है यह तभी आसानी से पता चलता है जब आपका बच्चा हल चल करता है हमेशा आपको एक या दो दिन पर या दिन में एक दिन में चार बार अगर हल चल करता है मुवमेंट में है यानि कि आपकी प्रेगनेंसी हेल्दी है चाहे पेट चोटा निकला है यह पेट बड़ा निकला है कोई फर्क नहीं पड़ता है सभी के मोस्टली बच सबसे कल की वीडियो में थैंक्स पो वाचिंग तब तक के लिए बाई बाई टेक केर